Assalamu alaikum everyone, welcome back to you for universe and welcome to your next video on dagger 2 for beginners और आज के dagger 2 के वीडियो के अंदर हम यह चीज़ सीखेंगे कि किस तरीके से एक ही टाइप की multiple dependencies या multiple objects को हम inject करवा सकते हैं using dagger using add sign name denotation तो अगर हम देखें तो अभी तक हमने सिर्फ यह देखा है कि जितनी भी हम dependency injection करवा रहे हैं dagger की तरफ से या dagger के थरू वहां पे हम हर एक type का object सिर्फ एक दफ़ा इंजेक्ट करवा रहे हैं वर्ड के अंदर देखें रियल वर्ड अप्लिकेशन के अंदर देखें तो यह मारे पास को ज्यादा यूसफुल नहीं क्योंकि हम बहुत फ्रीक्वेंटली स्ट्रिंग्स को इंटीजर को प्रिमिट्व टाइप्स को multiple times यूज करते हैं लाइक हम जो मारे पस real connection है इसके अं हम इस वीडियो में देखेंगे और यहां पर गेन वह पॉइंट है जो मैंने पीछे इतनी दफ़ा रिपीट किया कि आप आपको जबन याद हो चुका होगा कि डेगर टाइप्स को exactly match करती है जब भी आप डेगर देखेगी कि यहां पर real connection create करने के लिए मुझे यहां पर end point की जरूरत है तो इसके टाइप स्ट्रिंग है तो अगेन मैंने पीछे भी बताया था आपको कि डेगर को end point नहीं पता कि end point किया यहां पर यहां पर यहां पर string लेने भी तो डेगर इन तीनों के अंदर यह वाली value inject कर वाएगी क्यों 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 वह सिर्फ types को exactly match कर रही है तो I think so आपको इसकी समझा चुकी होगी तक मैंने बहुत दोफार repeat किया सेम चीज़ मारे पस जो provides method होते हैं वो करते हैं लाइक कि यहां पर मारे पस मैंने पिछे भी आपको बताया था कि एक method है provide end point का तो dagger को यह नहीं पता कि provide end point का method क्या करता है वो देखती है return type ताइप स create करने के लिए dependency create करने के लिए जो dagger हुद create नहीं कर सकती तो dagger देखे कि मुझे real connection create करने के लिए string की जरूरत है तो वो यहां से देखे कि यह वाला method मुझे string return करता है अब यह इस method का name क्या है dagger को इसकी समझ नहीं है इसको सिर्फ return type की जो हो उसका पता कि यह value return क्या हो रही है सेम चीज़ यहां पर हो रही है कि यहां पर हमारे पास string है लेकिन अब हमारे पास जितने मरजी object string के उपर depend करें dagger सब के अंदर एक string value return करेंगी आप यह कह सकते हैं कि dependency graph के अंदर सिर्फ एक string type का object है और हमारे 10 objects post कर लिए हैं 10 classes हमारे string को string की जरूरत है या dependency है तो 10 के 10 objects के अंदर वो एक string object यह वो inject किया जाएगा तो अगें यह मारे पास को useful चीज तो नहीं कि कि रियल टाइम के अंदर हम strings होगे integer होगे इनको बहुत ज़्यदा दफ़ाद जाए वो different objects इनके हमने inject करने होते हैं तो हम देख लेते हैं studio में कैसे करेंगे तो इसके लिए हम यह करें के अंदर एक password होना भी जरूरी है password इसको हम कहा देंगे तो अब मैंने इन चीजों को भी constructor के अंदर receive करना है तो मैं यह वाला जो constructor है वो यहां से remove कर दूँगा और insert menu को generate menu को सुरी यूज करते हुए इन तीनों values के साथ constructor create कर लूँगा और इसको मैं यहां पे जो हो add sign inject के स निकला से तो अगर मैं यहां पर run करता हूं application तो हम देख लेते हैं कि मारे पास क्या output आएगी और आप guess करें कि क्या output आएगी अगर आपको guess ठीक हुआ it means के dagger आपको अच्छे तरीकर से समझ जा रही है अदर्वाइस मेरी पिछली वीडियो को थोड़ा गोर से देखें ला पास्वड के लिए भी मेरे पास एंडवाइंट आया और यह अपर यहां पर क्यों है क्या यह मारे पास कोई एरर है तो यह कोई एरर नहीं है डैगर सुकसेस्फुली डैगर ने मारे रिक्वाइर टाइप्स को इंजक्ट करवाया तो यहां पर वह चीज़ा जो मैंने देखा किया डिपंडंडेंसी ग्राफ के पास्ट को हर यहां यहां पर जाती है इंजेक्टर के उपर यहां पर मारे पास स्ट्रिंग वेलेबल आधी सॉफ और यहां पर या now Infinity को हर जीज़ा को यूजर्व कि दो यूजरी जाह तो एक यहां पर और पासवर्ड के लिए भी हमें जो वैलियोज हैं यह रन टाम के ऊपर अपने कंपोनेंट को पास करने पड़ेंगे तो को अपने कंपोनेंट के ऊपर आऊंगा और यह जो बाइंड इंस्टेंस वाला मैथड़ाइस को कापी कर लूँगा और यहां पर पेस्ट करूंगा और अगर मैंने यूजरgenerəm के लिए भी अपना एक मैतल क्रuine कर ली और पास्वर्ड के लिए ठेयर क कर लिए है तो अगרי में एक्टिविटी की ऊपर जाता हूं और यहां और से तो अब मैंने यूजर नेम और पासवर्ड और एंड पॉइंट तीनु जो वैल्यू जो वैल्यूज अब रॉन टाइम के उपर पास कर दी हुए है तो अब अगर मैं दोबारा अप्लिकेशन को रॉन करता हूं तो हम देखेंगे क्या मारे पास मारा अप्लिकेशन बिल्ड हो और लेकर मारे पास एरर आ चुका हुए अगर आप यहां पर जाएंगे कंपाल टाइम के उपर ही डैगर ने आपका एरर दिया है और एरर मारे पास बहुत हैल्फुल है इस दफ़ा भी आविसलि आपको समझा जाएगा पाड़ के स्ट्रिंग इस बाउंड मैंटिबल पास किया था सेम अब हमने मल्टिपल स्ट्रिंग को यहां पर इंजक्त कर वाया तो डैगर को नहीं पता कि मैंने कौन से स्ट्रिंग यूज करनी है इसके लिए हम यूज करते हैं डैगर के अंदर एड़ साइन नेम डैनोटेशन तो उसके लिए हम किस तरीके जिसको श्ट्रिंग कॉपनेंट की उपर आएं जहांपर भी आपको कोई टाइप चाहिए तस टाइप से पहले यहां पर यूज करेंगे एड़ साइन नेम्ड एनॉटेशन और यहां पर इसको पहले था कापि कर लोंगा और रियल कनेक्शन की उपर आऊंगा जो यूजर नेम है स्ञेचेब के पहले इसको पेस्ट करूंगा और असलिए कि कर रहे हैं मारा हमने चाके और यहां पर है यहाँ भाया भाल स्टार flights करूए तो आप देखेंगे कि successfully मारा project build भी होगा और lock add की ओपर जो हमारी output हो भी आएगी method मारे inject होगी है connect तो आपने देखा हमारे पास अब user name जो हो admin आ रहा है और password जो हो admin password आ रहा है तो यह था गास किस तरीके से हम एक ही type के multiple objects inject करवा सकते हैं using adsign name अब obviously आपको समझाए चुकी होगी कि जहां पे भी आप यह वाला जो जो नेम है वो यूज करेंगे डागरी स्टिंग को refer करेगी जहां पे भी आप इसको annotation को और यह वाला जो name इसको use करेंगे डागरी स्टिंग को यह वो refer करेगी और सेम अगर आप चाहें तो आप यहां पे add sign name यहां पे आप कर सकते हैं endpoint endpoint तो आप यहां पे भी आपने endpoint को use करना है आपको यह वाली जो value यह वो use करने पड़ेगी तो मैं इसको यहां से copy कर लेता हूं और real connection के उपर जाता हूं और यहां पे इसको paste कर देता हूं और इनको new lines के उपर लेता हूं ताकि हम आप लोग ज्यादा easily इसको समय सकें तो आप add sign named के वज़ा से यहां पे जो हमने value दी है यह parameter के अंदर पास की है इसके वज़ाए से dagger into new strings के अंदर आल्दों इनके type same इनके द्रम्यान differentiate कर सकती है और obviously आप यहां पर आपको टाइप O आसकता है यहां पर अगर आप धीक और remove कर देंगे तो आप यह वाली value और यहां पर यह वाली value यह दोनों different हो चुक्यों है dagger in के द्रम्यान differentiate नहीं कर पाएगी कि कौन से value है तो obviously आप इसके लिए अपनी annotations बगारा create कर सकते हैं जो कि हम कुछ time बाद देखेंगे तो same चीज़ हम करेंगे अब carton के अंदर carton के लिए जो मारे पस dry cell battery है यहां पे इस battery का मारे पस voltage है अब suppose कर ले मैं इसी line को duplicate कर लेता हूं और voltage के बज़ए मारे पास capacity होती है यहां पे battery की और यह capacity हम यहां पे जो रिसीव भी करते हैं अपने constructor के अंदर capacity में इसको कह दूँगा double और यहां पर में इसको initialize भी करवा दूँगा capacity equals capacity और यहां पर जो voltage है इसके बाद यहां पर capacity भी output आ जाएगी मारी capacity अगर मैं इतने code रखता हूं और run करता हूं application को तो यह जो हमारे पास यहां पर voltage है यहां पर gain आपने देखा component builder के अंदर यहां पर inject हो रहा है तो अगर हमने जो value run time की ओपर यहां पर main activity के अंदर set किया वो तो सिर्फ हमने battery voltage set किया है हमने capacity set तो नहीं किये लेकिन चुकिके दोनों की type मारे पास यहां पर same थी तो dagger ने जहां पर भी उसको double की जरूरत पढ़ी है उसने उसको use किया है तो again इसके लिए फिर इसी method को हम यहां से copy क paste कर देंगे और इसको मैं यहां पर कह दूँगा set battery capacity और यहां पर भी यहां पर हमारे पास होगी capacity मैं जाँगा main activity के अंदर और यहां पर अगर मैं करता हूं dot set battery capacity तो वह भी अगर आप यहां पर कुछ भी set करना चाहें तो कर सकते हैं like मैं यहां पर कर देता हूं 45 तो डबल application को run करूंगा तो again dagger आपको error देगी क्योंकि वह बोलेगी कि जो double है आपने देखा double is bound multiple times क्योंकि आप dagger यह देख ली है कि यहां पर एक type double type मुझे दो दफा प्रवाइड की गई है तो मुझे नहीं पता कौन सी यूज़ करनी है तो हम यहां पे जो है और यहां पर यहां प पास यहां पर देख सकते हैं यह डैगर की नहीं जावा एक्स की annotation है तो add sign named और यहां पर मैं इसको कहा दूँगा voltage और इसी को मैं यहां से copy कर लूँगा यहां पर paste करूँगा और यह में पास हो जाएगी capacity and that's sorry यह यह में पास यहां पर आगी अब जांप में इनको यूज कर रहा हूं मझे यह वाली annotation यूज करनी पड़ेंगी तो dry cell battery की ओपर आँगा और यहां पर जो voltage यहां पर जाएगी इसको new line के ओपर ले आता हूं और यहां पर में पर यहां पर capacity के लिए आजाएगी अगें यह मारे पास our good values हैं तो make sure करें के टाइपों के लिए आप गोर से देखें के कोई आपका spelling mistake ना हो तो यहां पर अगर दोबारा रून करेंगे हम application को और locket की ओपर अगर हम जाते हैं तो आप अपने देखा successfully dagger एक टाइप के voltage और capacity जिनकी टाइप same थी double different values को उनके लिए inject करवा रही है using add sign name denotation तो I think so guys आपको समझा चुकी होगी कि किस तरीके से हम एक data type के जो objects होते हैं वो multiple objects हम inject करवा सकते हैं using dagger तो वीडियो कर helpful लगी हो अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक कर नमाद बुलिएगा और किसी भी चीज में question हुआ Confusion or you can ask me in the comments में मिलूंगा आप लोंग से next video में जिसमें हम मजीद component को और उनके scope को understand करेंगे So make sure करेंगे आप चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को दबाएं करा कि आप लेटास पार्स को मिस ना कर सकें See you guys in the upcoming videos, take care, Allah Hafiz